Hello friends, my name is Dr. Priyanka and today we will discuss about the difference between euchromatin and heterochromatin. हम सबको पता है chromatin क्या होता है और उसी के ही दो टाइप्स होते हैं then euchromatin and heterochromatin. तो यूक्रोमेटिन जो होता है वो ट्रांसक्रिप्शनली एक्टिव होता है, जबकि जो हेट्रोक्रोमेटिन होता है वो ट्रांसक्रिप्शनली इनएक्टिव होता है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो यूक्रोमेटिन होगा उसमें जो आरएनए होगा वो बनेगा, लेकिन जो हेट्रोक्रोमेटिन होगा उसमें आरएनए बनेगा ही नहीं, क्योंकि वहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन इनएक्टिव है। जो यूक्रोमेटिन है उसमें जो डीएनए होता है वो लूजली पैक होता है, मतलब वो टाइटली नहीं होगा, जबकि जो हेट्रोक्रोमेटिन होता है उसमें डीएनए हाईली पैक्ड होता है। जैसे पैकेजिंग अगर पढ़ी होगी किसी ने तो उसमें सोलेनॉइड स्ट्रक्चर होता है और भी बीट लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। तो ये सब क्यों होते हैं? ताकि डीएनए जो होता है हमारा वो लेंथ में बड़ा होता है, तो उसको पैक करने के लिए पूरे क्रोमोसोम में इस तरह से मतलब ज़्यादा पैकिंग की जाती है। तो हेट्रोक्रोमेटिन में क्योंकि डीएनए हाईली पैक होता है, इसीलिए वो फिर ट्रांसक्रिप्शनली इनएक्टिव भी होता है, क्योंकि आरएनए जो हमारा एंजाइम होता है ट्रांसक्रिप्शन के लिए आरएनए पॉलीमरेज, तो उसको साइट ही नहीं मिलेगी जहाँ पे वो बाइंड कर सके, तो इसलिए वहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन भी नहीं होगी। यूक्रोमेटिन जो होता है वो एक्टिवली प्रेजेंट होता है दोनों जीनोम्स में, यूकैरियोट्स में भी एंड प्रोकैरियोट्स में भी, जबकि जो हेट्रोक्रोमेटिन होता है वो सिर्फ यूकैरियोटिक जीनोम में होता है। जो यूक्रोमेटिन होता है वो जेनेटिकली एक्टिव होता है, जबकि हेट्रोक्रोमेटिन जेनेटिकली इनएक्टिव होता है। अगर लोकेशन की बात करें तो यूक्रोमेटिन जो होता है वो न्यूक्लियस के इनर साइड में प्रेजेंट होता है, जबकि हेट्रोक्रोमेटिन जो होता है उसकी लोकेशन होती है न्यूक्लियस के पेरिफेरी में। यूक्रोमेटिन जो होता है वो जो स्टेनिंग करता है वो लाइटर करता है, मतलब अगर हम स्टेन करते हैं इन दोनों को तो अगर हमें लाइटर वाला मिलता है तो वो यूक्रोमेटिन होता है, और अगर कोई डार्क स्टेन मिलता है तो वो हेट्रोक्रोमेटिन होता है। Then euchromatin जो होते हैं वो अर्ली रेप्लिकेटिव होते हैं, जबकि हेट्रोक्रोमेटिन क्या होते हैं वो लेट रेप्लिकेटिव होते हैं। यूक्रोमेटिन जो होते हैं वो स्टिकी नहीं होते हैं, मतलब आपस में इनकी बाइंडिंग नहीं होती है सीक्वेंसेस की, जबकि जो हेट्रोक्रोमेटिन होते हैं वो यूजली स्टिकी होते हैं। जो यूक्रोमेटिन होते हैं वो अलाउ करते हैं कि जीन से प्रोटीन बने, क्योंकि यहाँ ट्रांसक्रिप्शन हो रही है तो पहले तो आरएनए बनेगा, then translation होगी और फिर प्रोटीन बनेगा। बट जो हेट्रोक्रोमेटिन होते हैं ना वो जीन एक्सप्रेशन को कंट्रोल करते हैं कि ये आगे प्रोटीन बनने नहीं देते हैं, तो इनका काम होता है रेगुलेशन करना। Then ये जो यूक्रोमेटिन होते हैं उनमें जो जेनेटिक डेंसिटी होती है वो कम होती है, जबकि जो हेट्रोक्रोमेटिन होते हैं उनमें जेनेटिक जेनेटिक डेंसिटी हाई होती है। अगर जीनोम में पोर्शन की बात करें तो यूक्रोमेटिन सिर्फ टू टू थ्री परसेंट ही होते हैं, जबकि सबसे जो मैक्सिमम पार्ट होता है जीनोम का वो हेट्रोक्रोमेटिन का होता है 97 टू 98 परसेंट। तो I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें।